क्या पास्टो करोडी रामायन में राम बनेंगी रनबीर कपूर क्या होने वाली फिल्म की खास बाते और रामन कौन बनने वाला इस फिल्म में हेलो फ्रेंड्स आप देखनें बॉडिग्राफ स्ट्यूडियोज में सोनी कच्वार दोसब ऑलिवुड फिल्म निर्माता मदू मंठेना जल्द ही रामायन पर आधारी एक बिग बजट फिल्म शुरू करने वाले हैं जिसमें भारतिय सिनमा की बड़ी बड़ी हस्ती होने व महिश बाबू के चहरे की मासूमियत है वो नितेश कुमार के दिल को भी भागई थी जिस कारण वो इसमें उन्हें लेने की सोच रहे थे हालांकि महिश बाबू ने डिरेक्टर राजमाली को अपनी डेट से पहले ही दे रखी थी और ट्रिपल आर खत्म होने के बार राजम को साइन करने का फैसला किया है बॉलिवुट का ये बर्फी बॉइ मेकर्स की इन दिनों पहली पसंद बना हुआ है और वहीं आपको बता दे नितेश तिबारी ने खुद रनबीर कपूर को रामयन में भगमार राम का जो ओफर था वो दिया था और वहीं आपको बता दे ल भिड़न सीधे होगी इन वृतिक रोशन से क्योंकि रामयन में रामान का करदार करने वाले रितिक सूत्र दी माने तो नितेश से बारे अपनी फिल्म में बैस्ट आक्रिस को कास करना चाहते हैं जो करदारों के लिए हर तरह से हर तरह से फिटो और मेहनत भी उतनी करें उन अब ही तक नितेश कुमार को हरी जंडी नहीं भी है लेकिन उन्हें ये प्रजेक काफ़ एक्साइटिंग लग रहा है फिल्म में सीता के किरदार में दिपिका नसर आएंगी देखिए कितना एक्साइटर होगा ये जानकर कि अगर दिपिका और रनवीर इस विम में हुए तो बहुत टाइम आदी जोड़े कर फिर से रिपीट की जाए कि स्क्रीन पर दोस्तों आप कितने एक्साइटर है क्या आप चाहते हैं कि इस वर में राम का रोल करे रनवीर नीचे कॉमें सेक्शन में ज़रूर रताइएगा और इसी तरह के दूसरे अबडेश के लिए सब बोलीक्राश तूडियो तो